जैहिन दोस्तों, जैहिन बच्चों, हिस्ट्री की क्लास में आपका स्वागत है और हम पढ़ रहे हैं आपका दूसरा चेप्टर, राजा, किसान और नगर, जिसके अंदर आरंभिक भारत के बारे में जानकारी है, वो हम प्राप्त करेंगे, कहानी से समझेंगे, उस टैम क्य क्या होता होगा, आपको याद होगा, 19-वी सदी में जब अंग्रेज भारत का इतिहास लिख रहे थे, तो वो ये कह रहे थे, भी 600 इसा पूरव से ही भारत का इतिहास है, प्राचीन इतिहास है, वो प्रारंभ होता है, क्योंकि इस टाइम से यहां के लिखित साक्षे है, व जो हो गया, इसके उपर भी हमने बात कर ली, अब मगद के अंदर उस टाइम अंतिम शाशक थे, धनानन, धनानन, जब वहां का शाशक था मगद का, उसी टाइम क्या था, आप सिकंदर का नाम सुना है न, वो विश्व विजेता बनने के लिए निकल पड़ा, तब उस शिला के गुरुजी, चानक के, ये पोंशते हैं धनानन के पास, और कहते हैं भी भारत को आप एक्टर रखिएगा, यूनिटी में रखिएगा, वरना ये सिकंदर हमें गड़बड कर देगा, लेकिन इनका अपमान किया जाता है, भी एक मास्त्र बताएगा, एक राजा को क्या करना चाहिए, और अपमानित करके निकाल दिया जाता है दरबार से बाहर, तब ये कसम खाते हैं, भी अब मैं ही कुछ करूँगा, और वही ये करते हैं, और अपने खास सिशे, चंद्र गुप्त, मोरे, इनको उनके सामने, धनानन्द के सामने खड़ा कर देते हैं, औ और प्राजित करते हैं, और उसी के साथ मगद पर राज स्टार्ट हो जाता है, मोरेों का, और चाने के निती यहां काम्याब होती है, और 321 इशापुरो के अंदर चंद्र गुप्त, मोरे, मगद के अंदर मोरे वंस की स्थापना कर देते हैं, आप देखेगा इनका विस्त का कहां तक पर जो विस्तार था, ये पिंग कलर के अंदर यहां पर दिखाया गया है, इसके बाद में इनके पुत्र बिंदु सार है, वो यहां के राजा बनते हैं, और अपने बेटे के लिए वो राजगदी छोड़ देते हैं, और उससे पहले ही वो जेन धरम को ग्रहन कर लेते हैं, उसके बाद में बिंदु सार है, आगे चलके आजीवी का जो मिशन है, समपरदाय है, उससे जुड़ जाते हैं, और उसके बाद बनते हैं, मोरे वन्स के सबसे परतापी शाशक, परशिद शाशक, महान शाशक अशोग, ये राज करना स्टार्ट करते हैं, अशो और अशोग बाद में, जब वहाँ अपने समराज्य का विस्तार कर लेता है, धीरे धीरे पूरे भारत वर्स को वो एकता के सुत्तर के अंदर बांद लेता है, उसी टाइम 261-62 इसापुरू की बाद करें, तो अशोग ने कलिंग, जो की वर्तमान में कहा हैं, उडिसा टेक करता है, हमला करता है, कहा जाता है, चानके की अपनी किताब है, उसके अंदर लिखा गया है, विकलिंग जो हातियों के लिए परशिद था, तो उन हातियों को प्राप्त करने के लिए ही ये युद्ध लड़ा गया था, लेकिन उस युद्ध के अंदर लगबग एक ल लित हो गया क्योंकि इस युद्ध से काफी टाइम पहले ही उन्होंने बोध धरम है उसकी दिक्ष्या प्राप्त कर ली थी उसका असर होना स्टार्ट हो गया था और प्रतिग्याली भी अब हम युद्ध नहीं लड़ा करेंगे और युद्ध निती का त्याग कर देता है और एक चीज आप देखिएगा क्योंकि हम प्लस टू स्कूली सिलेबस पड़ रहे हैं इसलिए हम हमारे सिलेबस के अकोर्डिंग ही जो बात है वो यहां पर कर रहे हैं बहुत ज़्यादा विस्तार के अंदर है वो हम यहां नहीं जा रहे हैं कम से कम स्कूल लेवल पर ये के ने ये किया इन सब की जानकारी हमें किस से प्राप्त होती है एक बहुत प्यारा प्रशन भी बनता है भी मोरेवंस की जानकारी के परमुक स्रोत कौन से हैं दो परकार के सोर्से हमें मिलते हैं एक तो साहितिक स्रोत और एक पुरा वस्तू दोनों ही परकार से हमें जानका इन्डी का पुस्तक है वो लिखी थी एक तो उससे जानकारी मिलती है दूसरा उसके गुरु और उसके मंतरी चानक्य, कोटिल्य, विश्णु, गुप्त, तीन नाम और उनकी परशिद पुस्तक है अर्थ सास्तर जो की राजनितिक विशों के उपर लिखी गई है नाम से तो एक इंडिका हो गई किसने लिखी, मैगस्तनीज ने लिखी किसके दरबार में था, चंदरगुप्त मोरे के दरबार में था, कहां से आया था युनान से गरीक से, देखेगा चंदरगुप्त मोरे के समकालिन था उस टेम युनान का शेल्यूकस, उसने अपनी बेटी का बहुत और जो पुराणिक ग्रंथ है संस्कृत वागम में है उनसे भी इनके साशन की जानकारी मिलती है तो तीन परमुख साहित्यक ग्रंथों से हमें जानकारी मिलती है ये sources हो गए अलग-अलग उसके बाद में दो परमुख पुरा वस्तुए मिलती है एक तो है अशोक के ट से जानकारी मिलती है ये इंडिका है मैग स्थनीज की और ये है कोटिल्य का अर्थ सास्तर और आप देखेंगे इधर है शिल्प कला का एक अदबुत उधारन अशोक स्थंब अशोक स्थंब वरतमान में भारत का राज्य चिन है वो घोसित है और आपको पता है इसमें चार शेर चार धरम चक्र है वो दिखाए गए है और चारों धरम चक्रों के बीच में एक एक पशु दिखाया गया है घोडा शेर हाती और बेल को दिखाया गया है और ये हमारा राज्य चिन है जो हमारी शूरवीरता शान्ती प्रियता और एकता का परतीक है तो देखेगा उस का जो system है वो कितना strong रहा होगा तो ये बात होगे भी हम जो once पढ़ने जा रहे हैं उसकी जानकरी किन से प्राप्त हो रही है अब बात करते हैं भी कलिंग युद्ध खतम होने के बाद युद्ध निती अशोक त्याग देता है और कहता है भी अब हम धम की बात करेंगे तो च अशोक ने धम का परचार किस परकार से किया तो अशोक वो मोरे वंस का पहला परतापी सा सकता जिसने अपने अधिकारियों के लिए और अपनी जनता के लिए स्थंबों के ऊपर अभिलेख है उनके ऊपर धम का परचार करता है और ये धम का परचार वो क्यों करता है क्यों कि वो अपने समरज्य को अखंड बनाए रखना चाहता है जहां तक मेरा राज है वहां तक सब कुछ एक जैसा चलना चाहिए और सारा सिस्टम भौती प्यूरिफाई होना चाहिए ये धम एक अचार सहीता है एक नीमावली है एक सिधान्त है वो भी बिलकुल साधारण सी और यूनिवर्सल सारो भौमिक जिसे सब को मानना ही चाहिए इस परकार की है और ये उस टाइम की बात आज भी उतनी ही सत्यप है वो साबित है तो ये एक नीमावली है और इसमें च्यार परमुक बातों का उलेख है एक तो बड़ों का आधर करना चाहिए आज भी हमें यही च इस्पेक्ट करनी चाहिए शेवकों और दासों के साथ भी उदार वेवार करना चाहिए नोकरों के साथ भी अच्छा वेवार होना चाहिए और दूशरों के धर्मों और प्रंप्राओं का आधर करना चाहिए आप किसी भी धरम को मानें ये अपनी स्वेच्छा है ये हमारे देश धरम निर्पेक्स है ये देखिएगा यहां पर भी यही बात है भी धरम निर्पेक्स होना चाहिए आप अपने धरम की बात करें किसी दूसरे का कटाक्स नहीं करें हर किसी को अपने इच्छा से धरम को मानने की स्वतंतरता है आजादी है उस पर थोपना नहीं चाहिए तो ये चार परमुख बातें अच्छे से बड़ों का अधर करें, सन्याशियों ब्रामणों का अधर करें, शेवकों और दासों के साथ अच्छा वेवार करें और दूसरें, धरम की और दूसरों की जो परंपराएं हैं, जो संपरदाएं चलते हैं, उनका रिस्पेक्ट करना और अशोक का ये मानना था भी अगर इन धम के सिधानतों को नियमों को पालन किया जाता है आज भी अगर कोई करता है तो लोगों का जीवन इस जनम में तो अच्छा रहे रहेगा अगला जब जनम होगा उसके अंदर भी वो अच्छा ही होगा उसके साथ ये बातें यहां पर उलेखित की गई है देखिएगा कितनी शांदार बात अशोग के टाइम की आप देख पा रहे हो हम मोरे वंस की इंपोर्टेंट इंपोर्टेंट जो बातें हैं जो हमारे सिलेबस में हैं उनको सब के बारे में चर्चा है वो कर रहे हैं अब देखिए मोरे समराजय का परसासल आपको याद होगा अभी पीछे हमने जब चंदरगुप्त मोरे के जो टाइम पिरेड की बात की थी तो लगबग ये जो इलाका था इतने तक चंदरगुप्त मोरे का राज रहा था लेकिन जब अशोक वहां का राजा बनता है तो पुरा भारत है वो अखंड था एकता के सुत्र में बंदा हुआ था तो चलिए अब हम जानते हैं मोरे वंस के टाइम मोरे राजाओं के टाइम वहां की परसासनिक व्यवस्ता एडमिनिस्ट्रेटिव का क्या सिस्टम था तो चंदरगुप्त मोरे से अगर बात स्टार्ट क की पटना हो गई और चार प्रांतिय के अंदर थे चार एसे माल लीजिए उसके स्टेट हो गए वो कौण कौण से हैं एक तक्षशिला ये लीजिए तक्षशिला जो वर्तमान में अपने पाकिस्तान के अंदर इधर आब आप करें उज्जेनी ये लीजिए यहां पर इस ज दानी हो गई और चार परमुक जो बड़े प्रांत हो गए अब हम ये कह रहे हैं भी इस पूरे इलाके के अंदर एक तरह का सिस्टम है वो मोरेकाल के अंदर चलता था भी अशोक तो यहां पूरे में फैल गया तो अब हम अशोक की बात यहां और अच्छे से साथ में समझ अब इतियासकार ये सोचते हैं क्या ये संबव था उस टाइम भी एक जगह से इस पूरे उप महादीप को कंट्रोल किया जा सकता होगा क्या आज तो करी रहे हैं सारा सिस्टम लेकिन ये उस टाइम के हिसाब से सोचते हैं तो इनको लगता है भी शायर पूरे में तो नहीं लेकिन जो इनका परसासनिक सिस्टम था वो इसकी राज़दानी और इन चार बड़े जो परमुक केंदर है न यहाँ पर तो जरूर ही स्ट्रोंग है वो रहा होगा तो परसासनिक नियंतर्न समराज्ये की राज़दानी और उसके आस-पास के प्रांतिये केंदरों के उपर रहा होगा अब बात करें अशोक के अभिलेकों की तो अभिलेक है वो सभी है वो एक जैसे संदेश है वो इनके उपर खुदे हुए है और जो पश्चिम में पाकिस्तान से लेकर अंधरपरदेश उडिसा और उत्राखंड तक हर स्थान के उपर मिले हैं अभी अपने पहले मा के उपर उस टाइम उसका राज था और सभी जगह से यहां देखिए साउथ करना टक तक की बात करें इधर बंगाल की खाड़ी तक इधर अफगानिस्तान इधर उत्तर में कश्मीर साइड तक यहां हर जगह से उसके स्थमों पर लिखे हुए अभी लेक मिले हैं और सभी प बड़े जो आप देखें मनसेरा, शाबाजखंडी, कंधार, कलसी, गिरनार, सोपार, शिशू, पालगड, जोगड और सनती यह वो जगह है जहां पर बड़े शिलालेक मिले हैं बड़े खंड मिले हैं जबकि जदातर करनाटक वाली साइड में और यहां सामने अगर बात कर बहलपूर, बेराट, भबरू, यहां पर लगू शिलालेक मिले हैं और बाकी जगह इस अपनी राजदानी के आसपास के अंदर है वो स्थंब, पिलर हैं वो मिले हैं जिनके ऊपर अशोक के जो संदेश हैं वो खुदे हुए हैं तो अब आपके यह क्लियर हो रहा है वी उस आपको आगे बढ़ाते हैं कुछ जानकारियां मैग स्थनीज की इंडिका वाली पुस्तक है उससे भी मिलती है भी उसके अंदर अधिकारियों के काम भी बताए गए हैं भी वो नदियों की देख भाल करते थे भूमी मापन का काम करते थे शिकारियों का संचालन करते थे भ मैग स्थनीज की इंडिका से अपने को मिल जाती है किस परकार से परसासन है वो अपनी सारी सिस्टम को संभाड़ता था और अगर कोटिल लेके अर्थ सास्तर की बात करें तो उसमें वहां की सेनकुक्यों के बारे में और परसासनिक संगठन के बारे में जानकारी मिलती है और आप देखेंगे तक्षशिला और उज्जेनी, यहाँ पर तक्षशिला है और यहाँ पर है उज्जेनी, काफी दूरी के उपर है और इन दोनों के बीच में वैपारी समन तो होते ही थे अच्छे से, तो लंबी दूरी वाले महतोपुण वेपारी मारग पर थे ये और जब कि स्वर्णगिरी की बात करें जो यहाँ पर है स्वर्णगिरी करनाटक के अंदर यानि स्वर्णगिरी मतलो सोने का पहाड वहाँ सोने की खदानों के लिए शायद उनका उपियोग है वो उस टाइम होता होगा तो पूरे समराज्य के संचालन के लिए तो इसका मतलो अलग-लग जगे भी तो उनको जाना होता होगा वेपार भी करना होता होगा तो इसके लिए वो स्थल और जल मारग है उन दोनों का ही इस्तेमाल है वो करते थे और राजदानी से जो प्रांत है च्यार प्रांत वहाँ तक जानने के लिए आपको पता है उस टाइम कौन सा हेलिकोप्टर था या कोई ट्रेन थी कई सप्ता है और महिने महिने लग जाते थे आज यहाँ विश्राम आज वहाँ विश्राम करते थे तो इसका मतलब यात्रा है लंबी है तो इसका मतलब खान पान की विवस्ता भी तो करनी होती होगी और साथ में डर भी तो रहता होगा कोई गडबड नहीं कर दे तो सुरक्षा भी करनी पड़ती होगी सेनिक भी साथ में रखने पड़ते थे तो एक बात तो यहां सपस्ट होती है भी सेना है वो उनकी सुरक्षा का उस टाइम परमुख माध्यम है वो भी तो रही होगी उस टाइम तो इसका मतलब अब इस परसासनिक व्यवस्था में वहां की आर्मी के बारे में भी सेन्यों शक्ति के बारे में भी तो जानना होगा अगर सिर्फ परसासनिक बड़े प्रशन के रूप में पूछते हैं तो ये सेन्य परसासन भी आपको यहीं साथ में लिखना है और कई बार अलग से 3, 4, 2, 3 नम्बरों के अंदर अलग से भी पूछ लिया जाता है तो अब हम इसको अलग से point बना कर क्योंकि हम हर चीज को not form के अंदर आपके school ही syllabus के according चल रहे हैं और एक-एक बात को समझने की कोशिस कर रहे हैं first time में syllabus कर रहे हैं हर बात को समझना बहुत जरूरी है starting में ही shortcut पे आगे तो फिर तो सारा गड़बड ही हो जाएगा पहले पूरी story तो अच्छे से समझे बाद में revision भी होगा practice भी होगी सब कुछ और आपको पता भी नहीं चल पाएगा आपको ये चीजें कब समझ में आगी और याद हो गई याद करना नहीं होता याद अपने आप होते हैं हर चीज बस बात करनी होती है बस बात ही तो कर रहे हैं और इसमें इमानदारी होना बहुत जरूरी है तो सेन्य परसासन की गतिविदियों की बात करें तो यहाँ पर भी मैग स्थिनीज बाई साब का जीकर आ रहा है इसका मतलब उनकी जो पुस्तक है इंडी का उससे हमें जानकारी मिलती है भी सेनिक गती विदियों के संचालन के लिए एक तो बड़ी समीती होती थी और छे उप समीतियां होती थी और उन सभी उप समीतियों के काम जो यहाँ पर एक दो तीन नंबर जो लगा रहे हैं ये हर एक उप समीति का नाम है एक है नो सेना का संचालन करती थी नेवी वड़ा यानि जल मारगों से संबंदित हो गई दूसरी यातायात और खानपान की विवस्ता देखती थी तीसरी है वो पेदल सेनिकों की अप रथारोईयों का संचालन करने की जिमेदारी हो गई और छटी थी हातियों का संचालन करने की तो सेनिकों के लिए ये छे कमेटियां एक नो सेना की विवस्ता देखती थी एक यातायात और खानपान का एक पेदल सेनिकों के लिए विवस्ता एक गोडों वाले सेनिकों के ल दूसरी उपसमीती का। करती है उसकी बात भी हो जाती है तो ये वहां का हो गया अपना सेन्य परसासन की बात अब बात करें भी मोरेय समराज्य कितना महतोपुन था उस टन सिर्फ समान्य जानकरी जो अब तक पड़ा है उसका सार लिखा है यहां पर बस तो हमें पता है 19 सदी के अंदर अंग्रेजो मिली है उसके अदबुत कला है जो अन्य में नहीं मिली है यहां जो अभिलेक मिले है वो दूसरे सासकों से इस राजवन्स को अलग करता है और ये भी कहता है भी अशोक एक वास्ता में एक शक्ति शाली और भहुती महंती राजा उस्टें था 20 सदी के अंदर राष्ट्रव पादी नेताओं ने तो अशोक को अपना प्रेड़ना स्रोत माना है हम खुद समझ सकते हैं भी अशोक कितना ग्रेट रहा है और इस परकार हम देखें चंद्रगुप्त मोरे से लेकर और अंतिम सासक ड्रेदर तक लगबग 1.500 साल तक ही क्योंकि 185 इसापुरुव के अंद वो नहीं माना जाता है यह और मुरे समराज्य है यह सभी क्षित्रों में शायद नहीं फैल पाया जितना और ज्यादा फैलना चाहिए था क्योंकि अशोक के बाद के जो उसके उत्रा दिकारी थे उनमें वो गट्स नहीं थे वो बहुत ही कमजोर रहे थे और आते आते दू के कई भागों में तूट जाता है अलग अलग जगए नहीं नहीं शाशक और रजवाडे हैं वो स्थापित हो जाते हैं तो इस परकार से हमने उत्तरी भारत के अंदर मौरियों के बारे में परमुक बाते सारी और वहां की परसासनिक व्यवस्ता को अच्छे से जान लिया ह और अब बात करते हैं मौरियों के पतन के बाद क्या होता है तो उत्तर में कोन आया और दक्षिन में कोन आया अब आपको आपकी फस्ट क्लास भी याद आ जाएगी इसलिए वहाँ पहले बताया था भी जब हम सिक्वेंस से पढ़ें तो आपको सारी बातें क्लियर हो जाए तो दक्षिन के राजा और सरदार तो दक्षिनी भारत के अंदर क्या होता है उस टाइम चोल चेर और पांड्या ये सरदारियों हैं उनका उद्य होता है सरदार जो सक्तिशाली होता है जिसके पास राजा की तरह काफी पावर होती है और साउत के अंदर जो सरदारियां हु उनके पास भी काफी पावर्ती और ये अपनी आर्मी है याने सेने हैं सक्ति स्थाई सेनिक है वो अपने रखते थे और ये राज्ये उस्ट एमदक्षनी भारत जो राज्ये वो बहुती सम्रिद रहा और लंबे टाइम तक यहां स्थाई रूप से इन्होंने शासन है वो भी होता है इन सब के बारे में जो हमें जानकारी है वो संगम गरंथों से मिलती है संगम गरंथ जो कि तम्मिल भासा में दक्षनी भारत के अंदर प्राचिन तम्मिल भासा में जो गरंथ लिखे गए हैं वो संगम गरंथ है इस टाइम पिरियड को संगम काल भी कहा जाता है इत वो प्राप्त करते थे कौन से ये शक है यहां पर कहां थे ये पश्मी उत्तरक्षेतर के अंदर ये शक थे और इनके साथ साथवा अंसासक और चोल चेर पंडे हैं उनके भी वेपारिक संबंद है वो रहे इतनी बात पता हो जानी चाहिए अपने को तो प्लस टू के अंदर उसके बाद 200 की बात हो गई अब चलिए बात करें 3320 से आगे का फिर क्या सफर है वो रहता है तीसरी शताबदी के अंदर दकन में एक नया सिस्टम आ जाता है वाकाटक यहां साथवाहन के उपर यहां पर वाकाटक वंस आ जाता है और पूरवी भारत के अंदर ये पूरव ना हो जाती है नया एक राजवंस एक नया महतवपुन राजवंस का उद्य है वो इस साइड में होता है जहां मोरियों के बात करें वो बिहार साइड के अंदर ज्यादा एक्टिव थे वहीं गुपतों का जो ज्यादा एक्टिव यानि जो शासिनकाल रहा आज के इसाब से बात करें तो UP साइड के अंदर है वो रहा फिर पांचमी और छटी शताबदी इश्वी के अंदर बात करें तो करनाटक वाली साइड में चालुक्यों का राज आ जाता है और तमिलाडू वाली साइड के अंदर पलवों का उध्य हो जाता है तो मोरे आगे मोरे गे उसके बाद के टाइम में यहां साथवान के साथ यहां वाका-टक्का भी उद्य हो जाता है और चोल, चेर, पंडिया धिरे धिरे यह खतम होते जाते हैं और चालूकया और पल्लाव घंस्की स्थापना है वो हो जाती है तो South India की बात करें या दक्कन क्षित्र की बात करें तो ये इतनी बात अपने को अच्छे से clear है वो हो जानी चाहिए अब बात करेंगे अगले वीडियो session के अंदर और क्या करेंगे उससे पहले एक प्रशन मैं आपसे पूछूंगा उस प्रशन का जवाब आपको comment box में जरूर देना है Mags Tiniz का नाम कई बार आया Mags Tiniz ने कौन सी किताब लिखी जिससे हमें मोरेों की जानकारी होती है और साथ में Mags Tiniz है वो किस मोरे राजा के समय में भारत के अंदर यानि उस मगद क्षेत्र के अंदर आया था तो इस दोनों प्रशनों का जवाब आप comment box के अंदर जरूर लिखिएगा और अब राजवंसों के बारे में हमने जानकारी प्राप्त हो गई है और साथ में मोरेों के टाइम की सारी महतुपून बाते हो गई अब साउथ से आगे के सफर की और बढ़ेंगे और किस परकार आने वाले समय में जो राजा लोग थे उन्होंने तो बहिया अपने आपको देवता बना कर लोगों के सामने प्रसुत कर दिया पूजा करानी स्टार्ट कर दी कमबक तो ने क्या क्या किया उनके उपर भी बात करेंगे अगले वीडियो सेशन में तब तक जै हिन जै भारत फिर मिलते हैं